Hello friends, welcome back to Tradura. आइए देखते हैं कल मींस 14 August को मार्केट में क्या हो सकता है, Nifty, bank Nifty and stocks में क्या मूवमेंट हो सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले आज की बात करते हैं। आज वीकली एक्सपायरी थी और मार्केट में क्या मूवमेंट आया देखते हैं। जैसे कि कल हमने वीडियो एनालिसिस में डिस्कस किया था कि मार्केट एक range bound to downside movement दिखा सकता है, वैसे ही हुआ। मार्केट ओपन हुआ, करीब दो ढाई घंटा रेंज में मूवमेंट चला और उसके बाद नीचे की तरफ रेंज को ब्रेक किया मार्केट ने। तो ये है Nifty का डेली चार्ट आपके सामने। अगर आप चार्ट को देखेंगे तो क्या हो रहा है, मार्केट एक जोन आप देखेंगे जो पिछला जो हाई है, मार्केट का पिछला हाई ये जो है, इसे ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है और यहाँ टाइम स्पेंड कर रहा है। और ऐसा जब होता है तो there is high high possibility कि मार्केट रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर की तरफ चला जाएगा। चलिए छोटे टाइम फ्रेम में चलते हैं और कोशिश करते जाने की कि क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती है कल के लिए। यह है Nifty का थर्टी मिनट चार्ट और हम देखते हैं कि आज क्या हुआ। पहले पहले क्या हुआ, मार्केट ने गैप अप ओपनिंग दिया, इस रेंज में काम किया करीब दो घंटा ढाई घंटा एंड यहाँ से फिर नीचे की तरफ ब्रेक दिया और एक वापस फिर रेंज बाउंड रहा मार्केट। और जहां ओपन हुआ था अराउंड उसके आसपास अगर आप देखोगे इलेवन जो है आपका इलेवन थ्री ट्वेल्व के आसपास क्लोजिंग दिया Nifty ने। और कल क्या हो सकता है वो देखते हैं। तो मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट लेवल दिखा देता हूँ। तो आप देखिए एक जोन मैंने बना रखा है, ये जोन बहुत इंपॉर्टेंट है, 11,330 से लेकर 11,370 का जोन। अगर प्राइस यहाँ आता है तो हमें क्या करना है, केयरफुली वॉच करना है और यहाँ प्राइस एक्शन देखना है। अगर इसको इस लेवल को मार्केट ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है तो हम इजीली बाइंग साइड प्लान कर सकते हैं 11,500 तक। अगर मार्केट यहाँ रेजिस्टेंस लेता है और यहाँ से रिटर्न होता है तो हम सेलिंग प्लान कर सकते हैं। अगर मार्केट कल गैप डाउन ओपन होता है, गैप डाउन ओपन होता है तो 11,250 एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, इसे हमें नीचे की तरफ ब्रेक करने का वेट करना पड़ेगा सेलिंग के लिए। और अगर यहाँ प्राइस एक्शन को वॉच किया हमने और देखा कि बाइंग आ रही है तो हम इस रेंज में एक्चुअली ये जो रेंज है हम इसको प्लान कर सकते हैं जब तक कि जब तक कि इस जोन को प्राइस ब्रेक नहीं करता है, राइट। हम इस रेंज में प्लानिंग कर सकते हैं। अभी चलते हैं Bank Nifty में, देखते हैं Bank Nifty में क्या हो सकता है, आज क्या हुआ और कल क्या हो सकता है। तो आपके सामने मैं दिखाता हूँ Bank Nifty का डेली चार्ट। यह है Bank Nifty का डेली चार्ट। Bank Nifty में भी क्या हो रहा है, Bank Nifty में भी एक पिछला जो हाई है, एक लेवल है बोल सकते हैं, इस इस हाई को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है और यहाँ टाइम स्पेंड कर रहा है। इनफैक्ट इसने ब्रेकआउट दिया अभी, लेकिन आज एक्सपायरी था तो क्या हुआ कि दोनों साइड मूवमेंट देखने को मिला। वो पहले ऊपर खुला और ऊपर प्राइस ऊपर गया, then बाद में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और नीचे की साइड आ गया। अभी छोटे टाइम फ्रेम पे चलते हैं और कोशिश करते हैं प्राइस का बिहेवियर जानने की, क्या क्या हो सकता है मार्केट में कल। तो आज क्या हुआ, पहले तो ओपन ऊपर ओपन हुआ और थोड़ी देर रेंज में काम किया, नीचे आया और वापस रेंज में काम किया। इनफैक्ट Nifty के कंपेयर कंपेयर में Bank Nifty ने कुछ ज़्यादा सेलिंग देखने को मिली सेकेंड हाफ में बंद होने से पहले, और प्राइस यहाँ कहीं आकर बंद हो गया।
अभी कल के लिए कल के लिए हम क्या प्लान कर सकते हैं, तो ये रहा कल का प्लान आपके सामने। आप देखिए यहाँ पर भी मैंने एक जोन बना रखी है, तो हमें यहाँ पे Bank Nifty में 22,300 से लेकर 22,430 ये जो जोन है, इस जोन में प्राइस को वॉच करना है। You can say this is the no trade zone. और अगर यहाँ प्राइस एक्शन कंफर्मेशन देता है या ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है और कंफर्मेशन देता है हमें, तो हम ऊपर की तरफ बाइंग प्लान कर सकते हैं। कहाँ तक बाइंग प्लान कर सकते हैं? 22,660 से लेकर 22,850 तक। तो पहला लेवल है 22,660 और दूसरा लेवल है 22,850। नीचे की साइड क्या है? सेम Nifty जैसा प्लान करेंगे हम। क्या करेंगे, अगर प्राइस इस इस रेंज इस आपका 22,300 से लेकर 22,030 के बीच में रहता है तो हम एक रेंज बाउंड मार्केट की उम्मीद कर सकते हैं। ऊपर ब्रेक हुआ तो हमारे हमारे लेवल है, नीचे ब्रेक हुआ तो हमारे पास लेवल है। अब नीचे की साइड मैंने 21,620 लेवल है और एक 21,000 आपको मैं एक दूसरा लेवल जो है, जो पॉसिबल लेवल है वो है 21,800 के आसपास कहीं आपको देखने को मिलेगा, जो कि ये लेवल है। ठीक है, तो ये रहा हमारा कल Bank Nifty का प्लान। हाँ, अभी कुछ लेवल ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं, बट हाँ ये जोन के हिसाब से आप प्लान कीजिए तो that will be easy for you. अभी चलते हैं कुछ स्टॉक्स में। कल हम कौन से स्टॉक्स को देख सकते हैं? तो अभी क्या मार्केट थोड़ा स्ट्रांग ही दिख रहा है, मार्केट सपोर्ट ले रहा है, बाइंग आ रही है बंद होते होते, तो हम थोड़ा बाइंग साइड के ही स्टॉक देख देख रहे हैं कि कौन कौन से स्टॉक हो सकते हैं। सबसे पहला स्टॉक है चोलाफिन। ये मैंने आज भी अपनी वॉच लिस्ट जो मैं शेयर करता हूँ फ्री telegram channel में, वहाँ शेयर किया था। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ पर मैं काफ़ी you know useful information share करता हूँ जो कि आपको ट्रेडिंग में हेल्प कर सकती है। और आपको कंटेंट अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए प्लीज़, थैंक यू. अभी देखते हैं स्टॉक्स में, जैसे मैं आपको बता रहा था चोलाफिन, चोलाफिन में क्या हो सकता है। ये रहा आपका चोलाफिन का चार्ट। देखिए चोलाफिन में कैसा मूवमेंट आया है, वॉच लिस्ट में भी था आज हमारी। तो चोलाफिन ने क्या किया है, यहाँ पे एक अच्छा मोमेंटम आया है, वॉल्यूम के साथ मोमेंटम आया है। और आप देखेंगे अगर तो इसने एक, अगर डेली चार्ट में देखेंगे तो एक ले, पिछले जो हाइज है, एक रेंज है जो, उसको ब्रेक करके बाहर आ रहा है और वॉल्यूम भी अच्छा है। तो अभी हम क्या है यहाँ पर बाइंग प्लान कर सकते हैं। और कहाँ बाइंग प्लान कर सकते हैं, अराउंड अराउंड eleven thousand two twenty four, two twenty five, उस इस two twenty four, two twenty five के लेवल के ऊपर बाइंग प्लान कर सकते हैं, टू टू थर्टी थ्री और टू फोर्टी वन के लेवल तक। अगला स्टॉक है इंफ्राटेल।
इंफ्राटेल में देखिए क्या हुआ आज। इंफ्राटेल ने भी यही किया, इंफ्राटेल एक रेंज में टाइम स्पेंड कर रहा था, उस रेंज को ब्रेकआउट दिया है और बाहर आ चुका है। तो इंफ्राटेल में हम 200 के ऊपर बाइंग प्लान कर सकते हैं, किस लेवल तक, 206 और 210 के लेवल्स तक। तो ये था आज का हमारा प्लान Nifty, Bank Nifty और दो स्टॉक्स में। अभी जो यहाँ मैं लेवल्स दिखाता हूँ दोस्तों, तो आप लेवल्स को एग्जैक्टली देखो, हम एग्जैक्ट नंबर्स नंबर्स पे नहीं जाएंगे। जैसे अगर 11,300, लेट्स से 11,300 है तो इट्स लाइक थोड़ा बहुत एक जोन होता है, राइट, 11,305 अब प्लस माइनस 10, तो वहाँ पे हमें प्राइस को उस लेवल मीन्स हम जब प्राइस उस लेवल के आसपास जाता है तो हमें वॉच करना होता है, प्राइस एक्शन के हिसाब से हमारे डिसीजंस लेने होते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको मेरे जो डेली एनालिसिस वीडियोस हैं वो पसंद आ रहे हों, और जो स्टॉक्स में शेयर करता हूं आपने देखा काफ़ी अच्छा मोमेंटम मिल रहा है और काफ़ी अच्छे मुझे फीडबैक्स मिल रहे हैं उन स्टॉक्स पे। तो आप बने रहिए, वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और पूरा फायदा उठाइए एनालिसिस वीडियो का। Thank you, thank you very much.